हेलो फ्रेंड्स, मैं शुभांग स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel the teachers guide पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं english grammar के एक छोटे से टॉपिक पर, और ओवरऑल ये कंप्लीट कोर्स रहेगा जिसमें मैं आपको इंग्लिश के जो अलग-अलग टॉपिक्स हैं, अलग-अलग ग्रामर के पोर्शंस हैं, उनका ट्यूटोरियल्स प्रोवाइड करवाऊंगा। तो ये हमारी कोर्स का फर्स्ट क्लास रहेगा जिसमें आज हम कुछ इंपॉर्टेंट जो टर्म्स हैं, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ग्रामर्स की, उनको डिस्कस करने वाले हैं। सो ये इंट्रोडक्शन रहेगा, फर्स्ट लेक्चर रहेगा। सो लेट्स प्रोसीड। और इसके अलावा यदि आप किसी भी तरह के teaching exams के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारे साथ जुड़कर अपनी स्टडी को बेटर बना सकते हैं। चलिए चलते हैं आगे के वीडियो में, समझते हैं चीज़ों को वन बाय वन। तो सबसे पहले आप सभी का स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल, और हमारा ये जो क्लास रहेगा आज का रहेगा वो general introduction to English. English का एक शॉर्ट इंट्रो रहेगा जिसमें हम समझेंगे कि इंग्लिश को हमें कैसे परसीव करना चाहिए। ये कुछ चीज़ें हैं वन बाय वन यहाँ पर हमारा कंटेंट रखा हुआ है कि हमें किस किस तरह से इस वीडियो में कौन-कौन सी चीज़ें देखने को मिलेंगी। सो पहले हम डिस्कस करेंगे कि बेसिकली लैंग्वेज होता क्या है, शॉर्ट इंट्रोडक्शन रहेगा। देन हम बात करेंगे इंग्लिश लैंग्वेज में और इंग्लिश लैंग्वेज में related letters like vowels and consonants, then words and phrases पर बात करेंगे, एंड देन sentence. जब भी आप english grammar को पढ़ने की बात करते हैं तो ये एक बेसिक, अ, लेक्चर रहता है, एक बेसिस होता है आपके लिए। तो इनको यदि आप बेटर तरीके से समझ लेते हैं तो आने वाली जो क्लासेस होती हैं वो आपको ईजिली समझ में आएंगी। सो, यहाँ पर फिर हम sentence के टाइप्स पढ़ेंगे, अलग-अलग तरह के sentence टाइप पढ़ेंगे, एंड देन हम इस पूरी क्लास का ओवरऑल समराइज़ करेंगे, रिकैपिचुलेशन करेंगे। ओके, सो चलते हैं आगे। तो हमारा जो पहला टॉपिक है लेटर्स एंड वोवल्स, और उससे पहले हमारे सामने एक और छोटा सा है, हमें जानना है कि लैंग्वेज क्या होता है। सो लैंग्वेज ओवरऑल एक कम्युनिकेशन का मीडियम होता है जिससे हम अपनी बात को सामने वाले को बता पाते हैं। सो, हमारे जो आइडियाज़, थॉट्स एंड इमोशंस हैं उनको एक्सचेंज करने का एक मीडियम ही क्या होता है, लैंग्वेज होता है। और इन दिस वे हम we can say that language is a medium of communication. और जो इंग्लिश है वो एक तरह की लैंग्वेज है, मीन्स इंग्लिश भी हमारे कम्युनिकेशन का काम करता है। जिस तरह से सभी लैंग्वेजेस में अलग-अलग लेटर्स होते हैं, अलग-अलग वर्ण होते हैं जो पूरी लैंग्वेज को बनाते हैं, ठीक उसी तरह से इंग्लिश लैंग्वेज में भी लेटर्स होते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज में टोटल नंबर ऑफ लेटर्स 26 होते हैं। इनमें से कुछ लेटर्स को हम वॉवल्स बोलते हैं और इन वॉवल्स लेटर्स में मुख्य रूप से A E I O U number इनके कहे जाएँ तो पांच अलग-अलग vowels A E I O U को शामिल किया जाता है।
तो ये वॉवल्स लेटर्स कहलाते हैं। एंड जो बचे हुए हमारे 21 लेटर्स होते हैं उनको हम कॉन्सोनेंट्स बोलते हैं। इस तरह से ये वॉवल्स एंड कॉन्सोनेंट लेटर्स आपस में मिलकर क्या करते हैं, ओवरऑल लैंग्वेज को बनाते हैं। मीन्स हम जब भी कुछ लिखते हैं या कुछ भी बोलते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में, उनमें हम इन्हीं कॉन्सोनेंट्स एंड वॉवल्स लेटर्स को यूज़ करते हैं। सो होपफुली आपको इतनी बात समझ में आई होगी कि letters and vowels, vowels and consonants क्या हैं। चलते हैं हम नेक्स्ट अपनी बात पर और समझते हैं वर्ड्स एंड फ्रेजेस को। जब हम लेटर्स को अच्छी तरह से समझ लेते हैं तो हमारे सामने एक नई चीज़ आती है जिसको हम बोलते हैं वर्ड्स। सो वर्ड्स बेसिकली क्या होता है, जब लेटर्स आपस में कंबाइन होते हैं, बहुत सारे letters different different vowels and consonant letters आपस में मिलते हैं तो वो वर्ड्स बनाते हैं। इन दिस वे हम वर्ड को कैसे डिफाइन कर सकते हैं, word is a group of letters with a sense. So क्या होता है, लेटर्स जब आपस में कंबाइन होते हैं तो एक छोटा सा वर्ड बनता है जिसका एक सेंस होता है, एक मीनिंग होता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमने कुछ वर्ड्स लिखे हुए लाइक पेन, इसमें तीन लेटर्स हैं पी ई एन, इसी तरह chair C H A I R, friend F R I E N D, students, teacher, phrase, ये सभी क्या है अपने आप में एक वर्ड है, क्योंकि ये कुछ लेटर्स से मिलकर बन रहे हैं, चाहे वो वॉवल लेटर हो चाहे वो कॉन्सोनेंट लेटर हो। अब जो नेक्स्ट हमारे सामने चीज़ आती है वो होता है फ्रेज। सो फ्रेज क्या होता है, एक ग्रुप होता है वर्ड्स का। जिस तरह से लेटर्स आपस में मिलकर वर्ड्स बनाते हैं, ठीक उसी तरह से फ्रेज होता है वो बहुत सारे वर्ड्स से मिलकर बनता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर लिखा, जैसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमारे नीचे दिए हुए हैं, टॉपर ऑफ द क्लास, ये एक फ्रेज है, इसमें तीन वर्ड्स हैं, like topper of the class, four, total four words यहाँ पर हैं। तो ये फोर वर्ड्स आपस में मिलकर के ग्रुप बनाते हैं और इस ग्रुप को ही क्या बोलते हैं हम, फ्रेजेस बोलते हैं। Like fond of tea, fond of tea, ये भी एक क्या है, छोटा सा फ्रेज है। फ्रेज मतलब जहाँ पर दो से ज़्यादा वर्ड्स आपस में मिलकर एक ग्रुप बनाते हैं वर्ड्स का, उसको हम क्या बोलते हैं, फ्रेज बोलते हैं, जिसका मीनिंग अपने आप में कंप्लीट नहीं होता है, जिसका मीनिंग कंप्लीट नहीं होता है। Next phrase, a man with beard, एक ऐसा आदमी जिसकी दाढ़ी है, बियर्ड है, तो ये भी क्या हो जाएगा, एक फ्रेज हो जाएगा। ध्यान रखने वाली बात ये है कि फ्रेज ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है लेकिन इसका कंप्लीट सेंस नहीं होता है, है ना, which makes a sense but not completely. मतलब तो होता है, सेंस तो होता है, बट कंप्लीट सेंस नहीं होता है। यही चीज़ होती है जो फ्रेज को sentence से अलग करती है। चलिए अब हम sentence को समझेंगे तो फ्रेज और भी क्लियर हो जाएगा। सो, ये बहुत छोटा टॉपिक है और, अ, क्लास सिक्स्थ में हम इसको पढ़ लेते हैं, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है जो आफ्टर ग्रेजुएशन भी आपको परेशान कर सकता है।
सो sentence, इसको हम डिफाइन कर सकते हैं, sentence is a group of words. Sentence एक वर्ड्स का ग्रुप होता है। जब बहुत सारे वर्ड्स आपस में मिलते हैं तो उससे क्या बनता है, एक sentence बनता है। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पर देख सकते हैं, शिवानी इज़ हर सिस्टर। यहाँ पर टोटल sentence में one two three four letters, four words यहाँ पर हमको दिखाई दे रहे हैं। शिवानी इज़ हर सिस्टर। ये जब वर्ड्स आपस में कंबाइन हो रहे हैं तो यहाँ पर क्या बन रहा है, एक sentence बन रहा है। Sentence फ्रेज से इस मायने में अलग है। यहाँ पर जो sentence है, यहाँ पर जो वर्ड्स हैं उनका अरेंजमेंट इस तरह से किया गया है कि यहाँ पर सेंस कंप्लीट और मीनिंगफुल सेंस बन रहा है। कहने का मतलब है कि जब वर्ड्स को हम इस तरह से अरेंज करें कि हमारा मतलब जो है वो ठीक ठीक और पूरा निकले तो हम उसको sentence बोलते हैं। लेकिन जब हम इस तरह से अरेंज कर दें कि वो कंप्लीट सेंस ना निकले, अपने आप में अधूरा सा लगे, तो उसको हम फ्रेज बोलते हैं, है ना। तो sentence अपने आप में कंप्लीट सेंस को प्रेजेंट करता है, जबकि फ्रेज अधूरा मतलब निकालता है। और भी यहाँ पर हम एग्जाम्पल्स देख सकते हैं, like Shivani is her sister, are you going to Delhi, क्या तुम दिल्ली जा रहे हो, you can leave now, अब तुम जा सकते हो, what you don't, क्या तुमने नहीं किया या तुम नहीं करते हो। तो इस तरह से ये बहुत सारे यहाँ पर सेंटेंसेस हैं जो अलग-अलग वर्ड से मिलकर के बन रहे हैं। तो sentence का एक सिंपल सा डेफिनेशन आप समझेंगे तो आपको ओवरऑल sentence समझ में आ जाएगा। Sentence is a group of words which makes a complete sense. एक शब्दों का ऐसा समूह है जो अपने आप में एक पूर्ण अर्थ को व्यक्त करता है। ठीक है, sentence को समझने के बाद इसके अलग-अलग तरह के टाइप्स होते हैं। इन टाइप्स के थ्रू हम अपने जो इमोशंस हैं, जो आइडियाज़ हैं, उसको प्रॉपर वे में एक्सप्रेस कर पाते हैं, है ना। सो, यहाँ पर टोटल फाइव हम आपको टाइप्स बताएंगे sentence के। सो फर्स्ट हमारा जो टाइप है वो है डिक्लेरेटिव sentence. ये जो डिक्लेरेटिव sentence होते हैं वो स्टेटमेंट्स देते हैं, मतलब एक तरह का हमारे सामने कथन प्रस्तुत करते हैं, एक बात बताते बस हैं। For example, she lives in Indore. अब ये जो sentence है वो हमें बता रहा है कि वो कहाँ रहती है, इंदौर में रहती है। जस्ट एक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है, एक कथन हमारे सामने रख रहा है। जैसे वी आर प्लेइंग क्रिकेट, हम क्रिकेट खेल रहे हैं। ये एक जस्ट क्या है, कथन है, एक स्टेटमेंट है। They are not watching us, वो हमें नहीं देख रहे हैं। तो ये तीनों जो sentence हैं वो एक डिक्लेरेशन दे रहे हैं, एक कथन, एक स्टेटमेंट को प्रस्तुत कर रहे हैं। तो इस तरह के सभी sentence जो किसी भी तरह का स्टेटमेंट देते हैं, वो किसी बात को बताते हैं, उसको अपन क्या बोलते हैं, डिक्लेरेटिव sentence बोलते हैं।
और दूसरी तरह का हमारा जो sentence है वो है इंटेरोगेटिव sentence. इंटेरोगेटिव sentence ज़्यादातर हमसे कोई क्वेश्चन पूछते हैं, मतलब ऐसा कोई sentence जिसमें हमसे कोई बात पूछी जाए तो उसको हम इंटेरोगेटिव sentence बोलते हैं, मीन्स क्वेश्चन वाले sentence. ओके, एक खास बात होती है, इनके आखिरी में हमको एक क्वेश्चन मार्क देखने को मिलता है। For example, what are you doing Shyam, Shyam तुम क्या कर रहे हो। आखिरी में ये क्वेश्चन मार्क आप देखेंगे तो आप पहचान जाएंगे कि ये इंटेरोगेटिव sentence है। Then next यहाँ पर एग्जाम्पल है, are you going to Delhi, क्या तुम दिल्ली जा रहे हो। तो ये भी क्या हो जाएगा, एक छोटा सा sentence हो जाएगा जो इंटेरोगेटिव है, मीन्स हमसे क्वेश्चन पूछ रहा है। How are you Rita, Rita तुम कैसी हो। और इसमें भी हमको लास्ट में क्या करना है, क्वेश्चन मार्क को पुट करना है। ओके, तो ये भी क्या बन जाएगा हमारा इंटेरोगेटिव sentence. नेक्स्ट जो sentence है वो है did you do your homework, क्या तुमने अपना होमवर्क किया। ये भी क्या है, एक इंटेरोगेटिव sentence है। तो इस तरह से वो सभी सेंटेंसेस जो हमसे कोई क्वेश्चन पूछते हैं वो क्या कहलाते हैं, इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस कहलाते हैं। ओके, नेक्स्ट आगे चलते हैं और समझते हैं इसके बाकी के अलग टाइप्स जो हैं। नेक्स्ट जो है वो है इम्पेरेटिव sentence. इंटेरोगेटिव के बाद इम्पेरेटिव sentence. जो इम्पेरेटिव sentence होते हैं वो जनरली हमें ऑर्डर देने के लिए या फिर किसी भी तरह की रिक्वेस्ट करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। मीन्स इन सेंटेंसेज में हम किसी भी तरह का ऑर्डर देते हैं या फिर रिक्वेस्ट करते हैं। Okay, for example go away, दूर हट जाओ, है ना। तो ये क्या है, एक ऑर्डर है कि मेरी नज़रों के सामने से दूर हट जाओ, go away. For example school attention, जब भी आपने प्रेयर में सुना होगा बच्चे बोलते हैं स्कूल अटेंशन, तो वहाँ पर एक लीडर होता है जो पूरे स्कूल को क्या कर रहा होता है, एक ऑर्डर दे रहा होगा कि अटेंशन की पोजीशन में आ जाओ। तो ये भी क्या है, एक इम्पेरेटिव sentence है। Then let's crack it, Unacademy का आपने एक छोटा सा टाइटल टैगलाइन देखा होगा जिसमें वो बोलते हैं let's crack it, आओ हम इसको क्रैक करें। तो वो भी क्या है, एक तरह का छोटा सा ऑर्डर है, एक साथ में चलने की बात कही जा रही है। इसी तरह यहाँ पर हम लास्ट वाले sentence में देख सकते हैं, प्लीज़ let me गो, कृपया मुझे जाने दो, प्लीज़ मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। तो ये क्या है, एक छोटा सा रिक्वेस्ट है। तो इस तरह से जब हम कभी रिक्वेस्ट करते हैं या फिर कोई ऑर्डर देते हैं तो इस तरह के sentence को हम इम्पेरेटिव sentence बोलते हैं। ओके, तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट हमारा जो टाइप है वो है ऑप्टेटिव sentence.
ऑप्टेटिव sentence आपको बहुत कम जगह देखने को मिलेगा। तो ऑप्टेटिव sentence जनरली जब हम यूज़ करते हैं जब हमें किसी को किसी भी तरह से विश करना हो या फिर उसको कर्स करना हो, मतलब उसके लिए दुआएं देनी हो, विश करना हो, तो हम उस तरह के sentence को क्या बोलते हैं, ऑप्टेटिव sentence बोलते हैं, है ना। जैसे मे गॉड ब्लेस यू, है ना, भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे, तो हम क्या कर रहे हैं, किसी को ब्लेस कर रहे हैं, किसी को दुआ दे रहे हैं, किसी को विश कर रहे हैं, तो ये क्या कहलाएगा, ऑप्टेटिव sentence कहलाएगा। लाइक हैप्पी जर्नी, आप किसी को विश कर रहे हैं कि आपकी यात्रा शुभ हो, तो ये भी क्या है, एक ऑप्टेटिव sentence. इसके साथ ही साथ हम इसी sentence में क्या करते हैं, किसी को कर्स भी करते हैं, like bloody hell, go to hell, ये भी क्या है, ऑप्टेटिव sentence के अंतर्गत आएंगे, है ना। इसके बाद आखिरी बट इम्पॉर्टेंट हमारा sentence का टाइप रह जाता है, वो है एक्सक्लेमेटिव, एक्सक्लेमेटरी sentences. एक्सक्लेमेटरी और एक्सक्लेमेटिव sentence में क्या होता है, हम किसी अपनी सडन फीलिंग्स को, अ, बताने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, है ना। एक सडन इमोशंस को, आश्चर्य को प्रकट करने के लिए इसको यूज़ करते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं example, wow it is beautiful. तो एक बात, खास बात आपको ध्यान रखनी है, इस तरह के sentence के स्टार्टिंग में या लास्ट में आपको इस तरह का एक एक्सक्लेमेशन मार्क देखने को मिलता है। ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर, ये जो एक्सक्लेमेशन मार्क है वो आपको दिखाई दे रहा होगा, वाओ के बाद में लगा हुआ है। तो इस तरह के सेंटेंसेस में हमको हमेशा एक्सक्लेमेशन का जो मार्क है वो दिखाई देता है। तो होपफुली आपको ये सेंटेंसेस समझ में आए होंगे। इसके बाद हम शॉर्ट में समझ लेते हैं कि ओवरऑल हमने आज के इस ओवरऑल ट्यूटोरियल में पढ़ा क्या। तो सबसे पहले हमने इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में जाना कि इंग्लिश लैंग्वेज एक मीडियम होता है कम्युनिकेशन का, मीन्स हम बात करने के लिए किसी भी तरह की लैंग्वेज को यूज़ करते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज में बाकी लैंग्वेजेस की तरह कुछ अक्षर होते हैं, इन अक्षरों को हम लेटर्स बोलते हैं। इसमें कुछ लेटर्स जो होते हैं जिनको हम वॉवल्स लेटर्स बोलते हैं वो फाइव होते हैं, ए ई आई ओ यू। बचे हुए ट्वेंटी वन को हम कॉन्सोनेंट लेटर बोलते हैं। जो लेटर्स होते हैं वो आपस में कंबाइन होकर वर्ड्स को बनाते हैं एंड आगे वर्ड्स मिलकर के फ्रेजेस को बनाते हैं, लेकिन इनका सेंस कंप्लीट नहीं होता है। और इसके अलावा कुछ वर्ड्स, कुछ ग्रुप्स ऑफ वर्ड्स जो होते हैं जो अपने आप में कंप्लीट सेंस को प्रेजेंट करते हैं उसको अपन sentence बोलते हैं। सो हमने इसको जाना कि sentence क्या है। एक छोटा सा वीडियो है, छोटी सी कंसेप्ट, छोटा सा टर्म है, लेकिन आगे चलकर आपके लिए बहुत परेशान भी करता है और बहुत काम भी आएगा। सभी तरह के teaching exams में आपके लिए ये हेल्पफुल होगा। सो होपफुली आपको ये समझ में आया होगा, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई चीज़ के साथ, और ये एक कंप्लीट कोर्स रहेगा जिसमें हम छोटे-छोटे से टर्म्स को समझेंगे। ये मेरा शुरुआत है और मुझे आपकी अभी सपोर्ट की भी ज़रूरत है। अ, इस कारण से चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही अपने यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी का thank you जो आपने लास्ट तक वीडियो को देखा।
आप सभी का धन्यवाद, thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ।